Hello student Divya Jyoti online session में आज हम पढ़ने वाले स्टैंडर्ड फोर का चैप्टर नंबर है सिक्स अहिंसा की शक्ति। इस चैप्टर में अहिंसा की शक्तियों से हम क्या क्या कर सकते हैं, यहाँ पे यह हमें दर्शाया है। यहाँ पे हेडिंग दी गई, मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। दो पिक्चर्स दिए, ये जो कसाई है वो मुर्गे को मार रहा है और ये जो साधु है वो क्या है, एक बतख को बचा रहे हैं। तो मारने वाले से क्या है, बचाने वाला कैसा होता है, महान होता है और बहुत बड़ा होता है। सो, हमें यहाँ पे इस चैप्टर में अहिंसा के बारे में पढ़ना है। ओके, अहिंसा एक ऐसा महान मंत्र है जिसकी सहायता से हम हमारे देश को आज़ादी मिली। अहिंसा कैसा है, एक महान मंत्र है जिसकी सहायता से क्या है, हमारे देश को क्या है, आज़ादी मिली। अहिंसा क्या है, इसे इस पाठ में स्पष्ट किया गया है और इस पाठ में भी क्या है, अहिंसा के बारे में स्पष्ट रूप से समझाया गया है कि अहिंसा और हिंसा इन दोनों का मतलब क्या होता है, अहिंसा किस रूप से होती है और हिंसा किस रूप से। ओके, सो हमें ध्यान से देखना है। ओके, आपने अहिंसा शब्द तो सुना ही होगा, इसका अर्थ है मन वचन कर्म से किसी भी जीवित प्राणी को कष्ट न पहुंचाना, किसी को न सताना, न मारना। देखो यहाँ पे बताया है अहिंसा का मतलब क्या है, मन वचन कर्म से किसी भी जीवित प्राणी, जैसे जीवित प्राणी यानी आदमी हो या बैल हो या पशु पक्षी, कोई भी जीवित प्राणी को कष्ट नहीं पहुंचना चाहिए, किसी को सताना व मारना भी क्या है, मारना भी नहीं चाहिए। आज हमें चारों ओर और अशांति, दुख व पीड़ा दिखाई देती है। आज हमें क्या है, चारों ओर दुख और शांति, दुख और अशांति की क्या है, पीड़ाएं दिखाई देती। इसका मूल कारण है अहिंसा का पालन, पालन न करना। इसका मूल कारण क्या है, अहिंसा का हम क्या है, ठीक से पालन नहीं करते हैं। प्राय अनेक मनुष्य गलत ढंग से यह सोचते हैं कि उन्हें लाभ हो, उनका नाम हो, उन्हें उन्हें आराम मिले, दूसरों को भले ही दुख पीड़ा व परेशानी होती हो तो उनकी भला से। मतलब आज जो मनुष्य है वो क्या है, स्वार्थी हो गए, वो क्या है, गलत ढंग से सोचते हैं कि उन्हें लाभ होना चाहिए, उनका ही नाम होना चाहिए, उन्हें उन्हें कैसे आराम मिलना चाहिए, भले दूसरों को भले कितनी चाहे दुख क्यों ना हो, पीड़ा क्यों ना हो। आज मतलब एक दूसरे के प्रति जो है प्रेम भावना नहीं रही इंसानों में, तो मतलब पीड़ा वो परेशानी होती हो तो उनकी बला से, ऐसी सोच हो गई है, एकदम छोटी सोच के इंसान हो गए। इसीलिए कई इंसान अनेक जानवरों जैसे बकरों, मुर्गों, मछलियाँ आदि को मारकर भोजन के रूप में प्रयोग कर लेते हैं। देखो यहाँ पे बहुत अच्छी बात बताई है कि इसीलिए क्या होता है, कई जो मनुष्य है जानवरों को जैसे कि बकरी को, मुर्गे को, मछलियों को आदि को मारकर भोजन के रूप में क्या है प्रयोग कर लेते हैं। मीन्स उनका जैसे मटन, मांस, मछली बोलते हैं ना, वो खाकर क्या है वो लोग हिंसा करते हैं बकरों, मुर्गों, मछलियों पर, मतलब उन पे निर्दयी होकर क्या है उनका मारकर भोजन के रूप में प्रयोग करते हैं। ये गलत है। इनको पता है, अगर आप लोग मुर्गा मछलियाँ कुछ भी ऐसे अगर खाते हो तो उनको क्या बीमारी है नहीं है ये आप लोगों को पता है। अभी जो मुर्गे बकरियाँ वगैरह पालते हैं, चलो कभी कभार उनके यहाँ पैसों की प्रॉब्लम आती तभी ही बेचते, पर कभी कभार ऐसे भी होता होगा कि वो बीमार पड़ने पर भी ये लोग बेच देते होंगे, तो उनका खून कैसा होता है, वही खून आपके खून में प्रवेश होता है, उनका ब्लड, उनको क्या बीमारी है नहीं है। फिर हम क्या है, कोई भी बीमारी को हमारा शरीर जो है किसी भी बीमारी का घर बन सकता है, इसलिए ये जो है मांस मदीना हमें नहीं करना चाहिए। ऐसे करते हुए उन्हें उन बेजुबान प्राणियों पर ज़रा भी दया नहीं आती। तो यहाँ पे बता रहे कि ऐसे करते हुए जब वो बेजुबान है, बोल नहीं सकते, तो प्राणियों पर क्या ऐसे अन्याय करना ठीक है? और उनको क्या थोड़ी भी दया नहीं आती है? प्रत्येक प्राणी दुख से घबराता है। प्रत्येक प्राणी क्या है, दुख से घबराता है, चाहे इंसान हो या पशु हो या पक्षी हो या प्राणी हो, वो क्या है, दुख से घबराता है। और तो और वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु ने तो यह भी सिद्ध करके दिखा दिया था कि पेड़ पौधे भी दुख सुख का अनुभव करते हैं। ये जो है बहुत बड़े वैज्ञानिक है जगदीश चंद्र बसु ने ये क्या सिद्ध किया था उन्होंने कि पेड़ पौधे जो है वो भी हमारी तरह दुख सुख का अनुभव करते हैं। आपने देखा होगा कि बैल और घोड़े आदि पर बोझा लादकर कई बार उनके मालिक चाबुक मारते हैं। देखा है ना गांव में।
क्या करते हैं, देखो यहाँ पे एक पिक्चर भी दिया है, घोड़े या वो गधे हो, कुछ भी ऐसे मतलब उनके वजन लान कर अगर वो थके आ रहे हैं, थोड़ा सा अगर धीरे धीरे चलने लग जाए तो उनके मालिक क्या करते हैं, उनको चाबुक से मारकर भगाते हैं, चाबुक मारते हैं। यह बड़ी क्रूरता है। क्रूरता यानी दयाहीन होकर अत्याचार करना। कुछ बच्चे भी गाय तथा कुत्तों को पत्थर मारते हैं, यह हिंसा भाव है। और उसके साथ ही साथ बच्चे अगर खेलते हैं, छोटे बच्चे, तो हमें उनको रोकना चाहिए। जैसे बच्चे क्या करते हैं, कुत्तों को, गाय को क्या है, पत्थर मारते हैं, कभी झाड़ू से मारेंगे, तो ये भी क्या है, एक हिंसा का ही भाव है। हमें हर प्राणी के प्रति मैत्री और सद्भावना रखनी चाहिए। यहाँ पे बहुत अच्छी बात बताई बताई है कि हमें हर प्राणी के प्रति कैसी मैत्री की भावना और सद्भावना मतलब रखनी चाहिए। जैसे हमारे में जैसे प्राण है, हमें जैसे दुख दर्द होता है, वैसे भी वैसे ही उनको भी दुख दर्द होता है। ऐसे ये सब हमें समझना चाहिए। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी व महात्मा बुद्ध ने अहिंसा के भाव को बड़ा बल दिया। राष्ट्रपति जो है हमारे इस पहले राष्ट्रपति जो रह चुके हैं महात्मा गांधी जी, उन्होंने अहिंसा को क्या है बड़ा ही बल दिया है। केवल शरीर को पीड़ा पहुंचाना ही हिंसा नहीं है, वरन किसी का अपमान करना, निंदा करना, मन को दुखाना, नीचा दिखाना, उसे डांटना, डरा डराना आदि भी हिंसा ही है। यहाँ पे क्या बताया गया है कि केवल शरीर में अगर मारते ठोकते तो यही हिंसा नहीं है। हिंसा के बहुत सारे रूप है। अगर हम किसी का अपमान करते हैं, निंदा करते हैं, मन को दुखाते हैं, नीचा दिखाते हैं, या फिर उसे डांट कर, डरा कर आदि ऐसे घबराते हैं, तो ये भी क्या है, हिंसा का ही रूप है। इस तरीके से भी क्या है, हम दूसरे के साथ हिंसा ही करते हैं। सभी प्रेम चाहते हैं और सम्मान सबको अति प्यारा होता है। इसीलिए जब भी किसी के साथ संपर्क हो, हमें मधुर और शिष्ट भाषा का प्रयोग करना चाहिए। सभी लोग क्या चाहते हैं, प्रेम और सम्मान चाहते हैं। सभी को, सबको क्या है, सम्मान से अति प्यार है। इसीलिए जब भी हम किसी के संपर्क में रहते हैं तो उनके साथ मधुरता से, अच्छी वाणी से और शिष्टता का प्रयोग हमें करना चाहिए। हम देखते हैं कि लोग छोटी बड़ी वस्तुओं के लिए झगड़ते हैं। हम आजकल देखते हैं ना कि लोग छोटी बड़ी वस्तु के लिए झगड़ते हैं।
ये मेरा है, वे वो उसका है, यहाँ पे कचरा क्यों डाला, ऐसे क्यों किया, ऐसा क्यों किया, इस इस तरीके से। कचहरियों में आपसी लड़ाई झगड़ों के कारण सालों मुकदमे चलते हैं। कचहरी यानी कोर्ट में क्या है, आपसी लड़ाई और झगड़ों के कारण क्या है, सालों साल क्या है, मुकदमे चलते हैं। वास्तव में अहिंसा की राह पर चलकर इन झगड़ों से बच, बचा जा सकता है। अगर हम इन इन झगड़ों से अगर बचना चाहते हैं तो हमें क्या है, अहिंसा की राह पर चलना होगा, तो हम इन झगड़ों से क्या है, बच सकते। कभी कभी दो देशों भी आपसी में युद्ध करते हैं। युद्ध में जन धन की अपार हानि होती है। यहाँ पे बताया गया है कि कभी कभी क्या होता है, दो जो देश होते हैं वो क्या है, आपस में लड़ते हैं, उसमें हमें जन और धन का मतलब जो हमारे जवान होते हैं वो भी मरते हैं और उसके साथ ही साथ ये जो गोली बारूद वगैरह सब क्या ये धन से प्राप्त होता है, तो हम क्या है, जन धन की अपार हानि होती, बहुत बड़ा क्या है, हमें नुकसान भी होता है। युद्ध में युद्ध में प्रयोग किए जाने वाले हथियारों की बजाय प्रेम और अहिंसा की शक्ति व साधना का सतयुगक सत सदयुपो सदुपयोग किया जाए तो लाखों लोगों का कल्याण हो सकता है। अगर यहाँ पे बताया है कि अगर हम लड़ाई में, युद्ध में हथियारों की बजाय प्रेम और अहिंसा का अगर उपयोग करेंगे तो क्या है, लाखों लोगों का क्या हो सकता है, कल्याण हो सकता है। खुशी की बात है कि हमारा देश शांति प्रिय है और सबसे बड़ी खुशी की बात क्या है कि हमारा जो देश है वो कैसा है, शांति प्रिय है। यह इस बात के लिए भी कभी राजी नहीं होगा कि किसी दूसरे देश की भूमि हड़प ली जाए। और हमारा देश क्या है, इस बात के लिए भी कभी राजी नहीं होगा कि किसी दूसरे देश की भूमि जो है वो हड़प कर ले, यानी जब्त कर ले। हाँ, कुछ अन्य देश इस पर प्राय हमला कर चुके हैं, पर अपनी सुरक्षा के लिए मजबूर होकर भारत को भी युद्ध करना पड़ा है, किंतु हमारे मूल में अहिंसा की भावना है। मतलब यहाँ पे कुछ अन्य देश के जो लोग हैं हमारी भूमि पर कब्जा करने के लिए क्या है, प्राय यानी प्रयत्न कर चुके हैं, हमला कर चुके हैं। इसीलिए हमारी अपनी सुरक्षा के लिए मजबूर होकर हमारे भारत देश को क्या है, उनके साथ मजबूर होकर क्या करना पड़ता है, युद्ध करना पड़ता है। फिर भी किंतु हमारा जो देश है, हमारा मूल महत्व क्या है, अहिंसा की भावना ही है। ओके।
बच्चों, यहाँ तक समझ में आया सबको? जीवन को सुंदर बनाने के लिए अहिंसा का मूल मंत्र बड़ा सार्थक है। जीवन को अगर हमें सफल बनाना है और सुंदर बनाना है तो अहिंसा कैसा है? मूल मंत्र है। इसका क्या है? मूल मंत्र अहिंसा। हमें भी यदि महानता की सीढ़ियों पर चढ़ना है तो अहिंसा के पथ को ही अपनाना होगा। अगर हमें भी बड़े बड़े जो हमारे महान महान जो साधु संत वगैरह है, उनकी तरह अगर बनना है, सीढ़ियों पर चढ़ना है तो हमें भी क्या अहिंसा के पथ को ही अपनाना होगा। ओके बच्चों, समझ में आया सबको? अगर नहीं आया है तो ये वीडियो दोबारा देखना है और अच्छे से समझना है। ओके, चैप्टर बहुत ही अच्छा है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। I hope कि आपको भी अच्छा ही लगेगा। Okay, thank you.